हेलो फ्रेंड्स, मैं निखिल कुमार एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel CGPSC e pathshala में। CGPSC e pathshala में आज का हमारा टॉपिक है छत्तीसगढ़ का 28वां जिला गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही। 10 फरवरी 2020 को जो छत्तीसगढ़ के एक 28वें जिले के रूप में एक नए जिले का सृजन हुआ गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही, उसका आज हम एक भौगोलिक परिचय देखने वाले हैं। इससे पहले भी हमने लास्ट ईयर नवंबर और दिसंबर में इस पर एक अलग से वीडियो बनाया था, जिसमें हमने इस गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही का एक क्षेत्रीय परिचय देखा था। क्षेत्रीय परिचय इन the sense मतलब बिलासपुर से कितना हिस्सा इसका कट करके अलग होकर के इस नए जिले को बनाया गया, इस नए जिले के बनने के बाद छत्तीसगढ़ का जो संरचना है उसमें क्या परिवर्तन हुआ, यानी कितने भूआवेष्टित जिले हो गए, कितने अंतर्राज्यीय सीमा को स्पर्श करने वाले जिले बन गए, ठीक। इसके अलावा इसके अंतर्गत ये आपका जो नया गठित जिला है वो कितने लोकसभा क्षेत्र के अंतर्गत आता है, इसमें कितनी विधानसभा क्षेत्र है, कितने आदिवासी बहुल क्षेत्र है। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हमने लास्ट वीडियो पे देखा था, ठीक। यदि उस वीडियो को आपने नहीं देखा है तो उस वीडियो को जाकर के देखिए, उसमें काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट है, उन चीज़ों को हम यहाँ डिस्कस नहीं करेंगे, ठीक। उसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में कमेंट सेक्शन के पहले कमेंट पे दे दूंगा, वहां से जाकर के उस लिंक पे क्लिक करके आप उस वीडियो को पूरा देखिएगा। आज के इस वीडियो में हम इसका एक भौगोलिक परिचय देखने वाले हैं। यहाँ हम देखेंगे कि इस नए गठित जिले के अंतर्गत कौन कौन से पहाड़, कौन सी नदियाँ, कौन से पर्यटन स्थल, कौन से धार्मिक स्थल शामिल है, इन चीज़ों को देखेंगे। इसके कुछ ऐतिहासिक पहलुओं को भी समझने का हम कोशिश करेंगे, ठीक है। देखिए, गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही छत्तीसगढ़ का ये 28वां जिला बना। पहली बात तो छत्तीसगढ़ का ये 28वां जिला बना, ठीक है। जो पिछले वीडियो में कवर किए थे उन चीज़ों को मैं कवर नहीं कर रहा हूं, कुछ एक्स्ट्रा नए चीज़ें इस जिले से संबंधित कुछ नए फैक्ट्स पे हम आज चर्चा करेंगे, ठीक है। तो ये जो जिला है ये छत्तीसगढ़ का 28वां जिला बना। कौन संभाग में है? बिलासपुर संभाग में है। किस जिले से अलग होकर के बना? तो ये बना है आपका बिलासपुर जिले से अलग होकर के बना है, ठीक है। देखिए, पिछले साल 15 अगस्त 2019 को मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने घोषणा किया था कि ये जो आपका गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही है इसे एक नया जिला बनाया जाएगा। घोषणा हुआ था 15 अगस्त 2019 को, जबकि ये एक नए जिले के रूप में गठित हुआ या एक नए जिले के रूप में सृजित हुआ आपका 10 फरवरी 2020 को, ठीक है। यानी आपसे यदि प्रश्न पूछा गया कि गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही अस्तित्व में कब आया या गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही का गठन किस वर्ष हुआ पूछा जाए तो वर्ष होगा 2020 और एग्जैक्ट डेट पूछा जाए तो वो होगा आपका 10 फरवरी 2020, ठीक है। अब इसको 10 फरवरी 2020 को ही इस जिले का गठन क्यों किया गया, एक चीज समझिएगा। ये जो आपके हमारे छत्तीसगढ़ के जो प्रथम विधानसभा अध्यक्ष है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद शुक्ला, ठीक, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद शुक्ला, ये इसी क्षेत्र, ये जो क्षेत्र है आपका गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही वाला क्षेत्र, ये इनका चुनाव क्षेत्र था। किनका? राजेंद्र प्रसाद शुक्ला जी का। ठीक है, इनका जन्मदिन रहता है 10 फरवरी के दिन। ठीक, ये जो आपके राजेंद्र प्रसाद शुक्ला जो है, जो छत्तीसगढ़ विधानसभा के अध्यक्ष थे, वर्ष 2000 से लेकर के 2003 तक का इनका कार्यकाल रहा। ठीक, वर्ष 2000 से लेकर के 2003 तक ये छत्तीसगढ़ के पहले विधानसभा अध्यक्ष रहे, जिनका चुनाव क्षेत्र आपका ये गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही वाला क्षेत्र इनका चुनाव क्षेत्र था। और इन्होंने इस क्षेत्र को अलग से जिला बनाए जाने के लिए काफी प्रयास भी किया था। ठीक है, ये जो आपका गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही वाला क्षेत्र है उसे पृथक जिला बनाए जाने के लिए इन्होंने काफी प्रयास किया था। इसी कारण से इनके जो जन्मदिन का, जो आपका इनका जो जन्म दिवस है 10 फरवरी, 10 फरवरी के दिन ही इस जिले का गठन किया गया। ठीक है, प्रथम विधानसभा अध्यक्ष श्री राजेंद्र प्रसाद शुक्ला जी के जन्म जयंती के अवसर पर इस नए जिले का सृजन किया गया, गठन किया गया। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा, अब इससे जो रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है उस पर हम बाद में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले देखिए मैप। ठीक है, देखिए ये आपका गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही का एक मैप है, इसे समझिएगा। ये यहाँ से आपकी दो सड़क क्रॉस हो रही है, गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही के बीचों बीच से आपकी दो सड़क क्रॉस हो रही है। एक सड़क देखिए, सबसे पहले इसके चारों दिशाओं में देख लेते हैं हम। अगर हम देखेंगे, यदि हम देखें तो ये है आपका नॉर्थ, साउथ, ईस्ट, वेस्ट। ठीक है, उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम। तो इसके पश्चिम दिशा में है, पश्चिम दिशा में है आपका मध्य प्रदेश राज्य। मध्य प्रदेश राज्य का अगर हम देखेंगे तो इसमें है आपका अनूपपुर जिला। ठीक है, मध्य प्रदेश राज्य का इधर है आपका अनूपपुर जिला। पूर्व दिशा में है कोरबा जिला, उत्तर दिशा में है कोरिया जिला, दक्षिण दिशा में है आपका बिलासपुर और मुंगेली जिला। ठीक है, इसे हम पिछले वीडियो में देख चुके हैं। अब देखिए, इस जिले से दो सड़कें क्रॉस हो रही है। एक ये वाला जो सड़क है जो आपके अनूपपुर जिला मध्य प्रदेश से लेकर के आपको गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही को बीच से क्रॉस करते हुए जाता है कोरबा की ओर, कोरबा कटघोरा की ओर। ठीक है, ये है आपका state highway number 4, state highway number 4 जो कि मध्य प्रदेश से इंटर करेगा, पेंड्रा को क्रॉस करते हुए आपका कोरबा की ओर निकल जाता है। ठीक है, और एक सड़क जो ऊपर से नीचे आ रहा है ये आपका ऊपर जाएगा कोरिया की ओर। देखिए स्टेट हाईवे नंबर 8 जो कि कोरिया से इंटर करेगा, मरवाही पेंड्रा गोरेला को क्रॉस करते हुए बिलासपुर की ओर जाएगा। ठीक है, तो दो सड़कें गुजर रही है, एक है स्टेट हाईवे नंबर 4 और दूसरा है आपका स्टेट हाईवे नंबर 8। ठीक, अब देखिए सबसे पहले हम इसके कुछ जगहों के नाम, जो आपको हर बार की तरह पहले सारे के सारे जगहों के नाम बता देता हूं, फिर वो जगह की क्या विशेषता है, वो जगह क्यों फेमस है, उस पर हम एक एक करके चर्चा करेंगे। ठीक है, देखिए सॉरी, देखिए, ठीक, ये है आपका state highway number 4। State highway number 4 पे सबसे पहले मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश के यदि हम यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर है आपका अनूपपुर जिला, ठीक है, अनूपपुर जिला, ठीक, अनूपपुर जिला। उसके बाद है आपका अमरकंटक। उसके बाद यहाँ पर आपका स्टार्ट हो जाएगा इधर गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही जिला। यहाँ पर है आपका ज्वालेश्वर धाम, पेंड्रा, फिर ये सड़क निकल जाएगा आगे कोरबा की ओर, ठीक। ऊपर से नीचे आएंगे, ठीक, तो यहाँ है कोरिया। कोरिया से जैसे ही इंटर करेंगे स्टेट हाईवे नंबर 8 में तो गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही में है यहाँ पे मरवाही, फिर है धनपुर, धनपुर के बाद पेंड्रा, पेंड्रा के बाद अंजनी, अंजनी के बाद गोरेला, फिर ये सड़क नीचे चले जाएगा बिलासपुर की ओर, ठीक। यहाँ पर चार पहाड़ है। पहाड़ कौन कौन से देखिएगा, एक आपका मध्य प्रदेश और गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही दोनों की सीमा पर मौजूद है आपके अमरकंटक की पहाड़ी, ठीक। यहां पर मौजूद है आपके खोंडरी खोंगसरा की पहाड़ी, ठीक, अमरकंटक की पहाड़ी, खोंडरी खोंगसरा की पहाड़ी। इस साइड है आपका पलमागढ़, ठीक, पलमागढ़ की पहाड़ी। यहां पर मौजूद है आपका घाट बहरा की पहाड़ी, ठीक है, घाट बहरा की पहाड़ी। चार पहाड़ी मौजूद है आपके इस गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही में। कौन कौन से? अमरकंटक की पहाड़ी जो कि मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ की सीमा पर मौजूद है। एक साइड है आपकी खोंडरी खोंगसरा की पहाड़ी, एक साइड है पलमागढ़ की पहाड़ी, और नीचे बीच में यदि हम देखेंगे तो ये है आपकी घाट बहारा की पहाड़ी, ठीक है, ये चार पहाड़ी। इसके अलावा यहाँ पे कुल 6 नदियां इसके साथ सीमा बनाते हुए तथा इस जिले के भीतर होते हुए बहती है, ठीक है। देखिए अब सबसे पहले हम देखते हैं आपका ये सड़क नंबर आपका 4, स्टेट हाईवे नंबर 4। देखिए ये है आपका अनूपपुर जिला। अनूपपुर जिला के बाद यहाँ पर है अमरकंटक, ठीक, अमरकंटक। अमरकंटक में मौजूद है आपके अमरकंटक की पहाड़ी, ठीक। जो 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 चीज बताते जा रहा हूँ, जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट बताते जा रहा हूँ उसको समझते हुए चलिएगा। मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ की सीमा पर मौजूद है आपके अमरकंटक, और यहीं पर मौजूद है आपके अमरकंटक की पहाड़ी। इस अमरकंटक की पहाड़ी से दो नदियां निकलती है। एक यहां पर जगह है जिसका नाम है आपका सोनमुंडा। सोनमुंडा नामक एक जगह है जहां से निकलती है आपकी सोन नदी, तथा यही अमरकंटक की पहाड़ी से भी निकलती है आपकी नर्मदा नदी, लेकिन नर्मदा नदी को अभी हम डिस्कस नहीं करेंगे, ठीक है। देखिए ये जो आपका सोनमुंडा अमरकंटक की पहाड़ी से ही यहाँ पर निकलती है, सोनमुंडा नामक एक जगह है जहां से निकलती है आपकी सोन नदी, जो कि ऊपर की ओर बहती है। हमारा छत्तीसगढ़ आपका सोन नदी प्रवाह तंत्र के अंतर्गत आता है, ठीक है। देखिए हमारे छत्तीसगढ़ का यानी कुछ हिस्सा आपके सोन नदी प्रवाह तंत्र के अंतर्गत आता है, ठीक। देखिए तो ये जो आपके सोनमुंडा से निकलती है आपकी सोन नदी, अमरकंटक की पहाड़ी में ही मौजूद है ये, ठीक। थोड़े दूर आगे जाएंगे तो यहाँ पे है आपका Jwaleshwar Dham. Jwaleshwar Dham Pendra, state highway number 4 खत्म। देखिए ये जो ज्वालेश्वर धाम है, ज्वालेश्वर धाम देखिए कई बुक में आपको इसके जगह लिखा हुआ मिलेगा आपको जलेश्वर धाम, ठीक है, जलेश्वर धाम मिलेगा।
जलेश्वर धाम, ज्वालेश्वर धाम दोनों एक ही है। ठीक, देखिए ज्वालेश्वर धाम, ज्वालेश्वर धाम से निकलती है आपकी एक नदी जिसका नाम है आपका जोहिला नदी। ज्वालेश्वर धाम से निकलती है। देखिए ये जो ज्वालेश्वर धाम है ये भी इस अमरकंटक की पहाड़ी का ही एक हिस्सा है। ज्वालेश्वर धाम जो है ये भी इस अमरकंटक की पहाड़ी का ही एक हिस्सा है। इस अमरकंटक की पहाड़ी के अंतर्गत एक ज्वालेश्वर की पहाड़ी भी है। इसी पहाड़ी पे मौजूद है आपका ज्वालेश्वर धाम, जो कि एक महादेव मंदिर है, यानी एक शिव मंदिर है, ज्वालेश्वर महादेव मंदिर। ठीक, यहीं से निकलती है आपकी जोहिला नदी। जोहिला नदी जो कि आपके आगे जाकर के सोन नदी के साथ संगम बनाती है। ठीक, हमारे छत्तीसगढ़ के ज्वालेश्वर धाम से एक नदी निकलती है, गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही में बहती है एक नदी जिसका नाम है जोहिला नदी, जो कि ज्वालेश्वर धाम से निकलती है और आगे जाकर के सोन नदी में जाकर के मिल जाती है। ठीक है, जोहिला नदी। ठीक, अब देखिए इसी जालेश्वर धाम के ऊपर और नीचे दो जगह, एक है आपका माँ मरही माई मंदिर, ठीक, माँ मरही माई मंदिर, और दूसरा है आपका राजमेरगढ़। माँ मरही माई मंदिर और नीचे है आपका राजमेरगढ़। देखिए ये जो माँ मरही माई मंदिर है इसका कुछ ऐतिहासिक महत्व भी है, समझिएगा। देखिए ये यहाँ से अगर हम देखेंगे तो इधर आपका छत्तीसगढ़ वाला, सॉरी इधर आपका मध्य प्रदेश का एरिया है, इधर छत्तीसगढ़ का एरिया है। तो इधर मध्य प्रदेश के इंदौर से लेकर के हमारे छत्तीसगढ़ के बिलासपुर, इन दोनों के मध्य एक ट्रेन चलती है आपकी नर्मदा एक्सप्रेस। नर्मदा एक्सप्रेस। तो ये जो रूट है ये काफ़ी आपका दुर्गम क्षेत्र है, दुर्गम क्षेत्र है। तो यहाँ पर क्या है, अक्सर यहाँ पर रेल हादसे होते रहते थे, काफ़ी ज़्यादा मात्रा में इन क्षेत्रों में रेल हादसे होते थे। तो इसी बीच में वर्ष 1984 में नर्मदा एक्सप्रेस का एक बहुत बड़ा रेल हादसा हुआ। नर्मदा एक्सप्रेस वर्ष 1984 में एक खड़ी मालगाड़ी में जाकर टकरा गई, जिससे काफ़ी ज़्यादा जान माल की हानि हुई। वो आपकी जो दुर्घटना था वो इतना भयंकर था कि आज के डेट में भी उस क्षेत्र में उस ट्रेन के कल पुर्जे आज भी उस क्षेत्र में बिखरे हुए हैं। ठीक है, तो इसी को देखते हुए काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे दुर्घटनाएं हो रही है। तो इसी को देखते हुए आपका रेलवे विभाग और वन विभाग दोनों के संयुक्त प्रयास से यहाँ पे इस माता की प्रतिमा स्थापित की गई, जिसका नाम रखा गया माँ मरही माई, माँ मरही माई मंदिर। ठीक है, इसका थोड़ा सा महत्व है, बस याद रखिएगा। माँ मरही माई मंदिर ये किस जिले में है, तो गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही में है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। देखिए जलेश्वर धाम के ऊपर है माँ मरही माई मंदिर और नीचे है आपका राजमेरगढ़। राजमेरगढ़ ये एक पाट प्रदेश पर स्थित है, पाट क्षेत्र पर स्थित है।
पाट क्षेत्र पर लगभग 3000 फीट की ऊंचाई पर मौजूद है आपका राजमेरगढ़। एक पर्यटन की दृष्टि से काफी अच्छा जगह है राजमेरगढ़, जिसे छत्तीसगढ़ का मेघालय भी कहते हैं। देखिए, जैसे मेघालय पहाड़ियों पर बसा हुआ आपका जो राज्य है मेघालय पहाड़ियों के ऊपर बसा हुआ है, वैसे ही लगभग 3000 फीट की ऊंचाई पर एक पाट क्षेत्र पर आपका बसा हुआ है राजमेरगढ़, जिसके कारण राजमेरगढ़ को छत्तीसगढ़ का मेघालय भी कहा जाता है। इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, छत्तीसगढ़ का मेघालय किसे कहा जाता है? तो राजमेरगढ़ को छत्तीसगढ़ का मेघालय कहा जाता है। क्यों? क्योंकि ये 3000 फीट की ऊंचाई पर पाट क्षेत्र पर मौजूद है। दूसरा, इसे आपका भारत का दूसरा अमरकंटक कहा जाता है। राजमेरगढ़ को भारत का दूसरा अमरकंटक कहा जाता है। देखिए, यदि हम साइड में देखेंगे तो यहाँ पे मौजूद है अमरकंटक। अमरकंटक एक पर्यटन स्थल है मध्य प्रदेश का, जो कि फेमस है आपके सूर्योदय और सूर्यास्त देखने के लिए। अमरकंटक स्पेशली फेमस है, वहाँ लोग सुबह जल्दी जाते हैं और शाम के समय जाते हैं केवल सूर्योदय और सूर्यास्त देखने के लिए। वैसा ही मनोरम दृश्य आपको राजमेरगढ़ से भी देखने के लिए मिलता है, इसीलिए इसे हमारे भारत का दूसरा अमरकंटक कहते हैं। पहला छत्तीसगढ़ का इसे मेघालय कहा जाता है, दूसरा भारत का इसे दूसरा अमरकंटक कहा जाता है। एक पर्यटन स्थल है, काफी न्यूज में आ रहा है। पर्यटन दृष्टि से डेवलप करने के लिए इसे जिले में इसकी मांग उठ रही है कि इसका विकास किया जाए। राजमेरगढ़ पर्यटन स्थल किस जिले में है मौजूद है पूछा जाए तो याद रखिएगा आपका गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही में काफी इंपॉर्टेंट है राजमेरगढ़। ठीक, तो देखिए अब इस सड़क में हम आगे जाएंगे तो यहां पर मौजूद है आपका पेंड्रा। पेंड्रा, ठीक है, पेंड्रा एक तहसील भी है। देखिए गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही, इन तीन तहसील के नाम पर ही इस जिले का नामकरण रखा गया है आपका गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही। पेंड्रा, देखिए पेंड्रा में मौजूद है आपके छत्तीसगढ़ के पूर्व में, जैसे हम कहते थे छत्तीसगढ़ में कुल 36 गढ़ थे, तो उन 36 गढ़ों में से एक गढ़ था आपके पेंड्रा में। पेंड्रा के नामकरण के पीछे भी एक स्टोरी है। यहाँ पे जो लुटेरे थे पेंडारी, पेंडारी जनजाति, मैं पिंडारी की बात नहीं कर रहा, पिंडारी अलग है, पेंडारी अलग है, ठीक है। यहाँ पे पेंडारी जनजाति के लोग अपने लूट का धन इस क्षेत्र में ला करके छुपाते थे। ये पेंडारी जनजाति बहुल क्षेत्र था। पेंडारी एक लुटेरी जनजाति थी जो लूटपाट करके अपना जीवन व्यापन करती थी। तो उन पेंडारी जनजाति के लोग इस क्षेत्र में आकर के अपने लूट का धन छुपाते थे। इनकी जनजाति बहुल क्षेत्र होने के कारण इस क्षेत्र का नाम पड़ा आपका पेंड्रा। पेंड्रा पिंडारी जनजाति, सॉरी पेंडारी जनजाति बहुल क्षेत्र होने के कारण इसका नाम पड़ा आपका पेंड्रा। देखिए जनजाति का नाम लिख लेता हूं, पेंडारी, पेंडारी जनजाति। ठीक, पेंडारी जनजाति बहुल क्षेत्र होने के कारण इस जगह का नाम आपका पेंड्रा पड़ा। ठीक है, यहाँ पर एक छत्तीसगढ़ के छत्तीसगढ़ों में से एक गढ़, और आगे जाएंगे इसी सड़क को लेकर के स्टेट हाईवे नंबर 4, तो हम कोरबा में एंटर करेंगे। ठीक है, अब देखिए, अब इस सड़क को देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर है बिलासपुर, बिलासपुर से आएंगे तो यहाँ पड़ेगा आपका गोरेला। देखिए इस जगह का नाम गोरेला भी है, यहाँ तक कि इसको और एक नाम से जाना जाता है पेंड्रा रोड। ठीक, पेंड्रा रोड गोरेला, या तो गोरेला बोलेंगे या तो पेंड्रा रोड गोरेला बोलेंगे। ये पेंड्रा रोड अलग है और पेंड्रा अलग है। पेंड्रा रोड गोरेला या फिर गोरेला, और ऊपर दूसरा जगह है ये पेंड्रा। ठीक है, इसका पूरा नाम है पेंड्रा रोड गोरेला। ठीक है, पेंड्रा रोड गोरेला, और ये है पेंड्रा। ठीक है, देखिए यहां पर है गोरेला, गोरेला से ऊपर मौजूद है यहां पर अंजनी, अंजनी जो कि इस गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही का एक इंडस्ट्रियल एरिया है। ठीक, औद्योगिक क्षेत्र है यहां पर, अंजनी में मौजूद है औद्योगिक क्षेत्र। ठीक, अंजनी जो कि गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही का एक औद्योगिक क्षेत्र है। यहाँ पे रानी दुर्गावती औद्योगिक क्षेत्र मौजूद है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अंजनी जो कि इस नए जिले का एक औद्योगिक क्षेत्र है जिसका नाम है रानी दुर्गावती औद्योगिक क्षेत्र अंजनी। ठीक, देखिए इसके ऊपर जाएंगे तो पेंड्रा जो कि छत्तीसगढ़ के छत्तीसगढ़ों में से एक है। उसके ऊपर जाएंगे तो धनपुर, धनपुर देखिए धनपुर से रिलेटेड अभी हम और भी चीजें देखेंगे, इसको फिलहाल जगह का नाम याद रखिए धनपुर। धनपुर के ऊपर है मरवाही, मरवाही जो कि एक आपका विधानसभा क्षेत्र भी है। यहाँ से आपके जो हमारे पूर्व मुख्यमंत्री है अजीत जोगी जी, वो यहाँ से चुनाव लड़ा करते थे। ठीक है, मरवाही जो कि सफेद भालू के लिए फेमस है, सफेद भालू, इस मरवाही क्षेत्र में हमारे प्रदेश में सफेद भालू मिलते हैं। यहाँ पर देखिए इस मरवाही क्षेत्र में यहाँ पर सफेद भालू मिलते हैं, और यहीं पर चलती है आपकी एक परियोजना जिसका नाम है जामवंत परियोजना। जामवंत परियोजना जो कि सफेद भालू या भालू संरक्षण के लिए एक परियोजना चलती है जिसका नाम है आपका जामवंत परियोजना। अभी लॉकडाउन के समय रामायण चल रहा था, रामायण में जो सुग्रीव के एक मंत्री थे जो कि भालू थे, उनका भी नाम था जामवंत। ठीक है, जामवंत जो कि सुग्रीव के आपके मंत्री थे, भालू थे। ठीक, तो देखिए जामवंत परियोजना कहाँ चल रहा है? आपके मरवाही में, जो कि सफेद भालू यहाँ बहुतायत मात्रा में है। ठीक, मरवाही के ऊपर जाएंगे तो आपका आ जाता है फिर ऊपर कोरिया जिला। ठीक है, देखिए अब चारों आपके डायरेक्शन में देखिएगा कुछ फेमस जगह। एक है यहाँ पर है आपका खोंडरी खोंगसरा की पहाड़ी।
खोंडरी खोंगसरा की पहाड़ी जहां पर मौजूद है आपका अमरपुर। अमरपुर, खोंडरी खोंगसरा की पहाड़ी अमरपुर से निकलती है आपकी अरपा नदी। अरपा नदी जो कि गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही से बहते हुए आपका इंटर करती है आपके बिलासपुर में। बिलासपुर इसके तट पर बसा हुआ शहर है, ठीक है। तो देखिए पहले प्रश्न पूछा जाता था कि अरपा नदी का उद्गम किस जिले से होता है, तो वो था बिलासपुर। लेकिन अब ये जिला आपका गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही इस बिलासपुर से कटकर अलग हो गया है। तो ध्यान दीजिएगा, अरपा नदी का उद्गम अब गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही से होता है। किस पहाड़ी से होता है? तो खोंडरी खोंगसरा की पहाड़ी से होता है। खोंडरी खोंगसरा की पहाड़ी किस जिले में है पूछा जाए तो याद रखिएगा गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही जिले में ये खोंडरी खोंगसरा की पहाड़ी है, ठीक। तो अरपा नदी का उद्गम अमरपुर नामक जगह से होता है, ठीक। देखिए इसी खोंडरी खोंगसरा की पहाड़ी में एक तरफ से आपकी अरपा नदी निकलती है और दूसरे तरफ से निकलती है आपका मलनिया नदी, ठीक, मलनिया नदी, मलनिया नदी, ठीक। ये जो मलनिया नदी है ये अरपा की ही एक सहायक नदी है, ठीक। खोंडरी खोंगसरा की पहाड़ी में एक तरफ से निकल रही है अरपा नदी और दूसरे तरफ से निकल रही है आपकी मलनिया नदी। ये मलनिया नदी आपकी अरपा की ही एक सहायक नदी है जो कि अरपा में जाकर के मिल जाती है, ठीक है। तो मलनिया नदी का उद्गम किस जिले में है पूछा जाए तो आपको गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही में। किस पहाड़ी में है पूछा जाए तो खोंडरी खोंगसरा की पहाड़ी में। ये मलनिया नदी किसकी सहायक नदी है पूछा जाए तो याद रखिएगा ये अरपा की सहायक नदी है, ठीक है। देखिए इसी के नीचे यही पेंड्रा क्षेत्र से कहीं एक जगह से निकलता है आपका तिपान नदी। तिपान नदी, तिपान नदी जो कि आपका सोन नदी का एक सहायक नदी है। देखिए ये तिपान नदी का उद्गम क्षेत्र कहाँ पर है ये स्पष्ट नहीं है, बस लिखा गया है कि पेंड्रा के वार्ड नंबर 2 के एक दलदली क्षेत्र से ये नदी निकलती है करके। तो देखिए यही पेंड्रा के समीप से ही ये नदी निकलती है जिसका नाम है तिपान नदी, जो कि आपके सोन नदी की एक सहायक नदी है, ठीक है। तो देखिए ये वाला एरिया पूरा हो गया। एक अरपा नदी, अरपा नदी की सहायक नदी मलनिया नदी, यहाँ है तिपान नदी जो कि है आपकी सोन नदी की सहायक नदी, ठीक। अब देखिए अब सड़क के इस तरफ का क्षेत्र, इस तरफ मौजूद है आपका पलमागढ़, पलमागढ़ की पहाड़ी। पलमागढ़ की पहाड़ी किस जिले में है पूछा जाए तो याद रखिएगा गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही मौजूद है आपके पलमागढ़ की पहाड़ी, जिसकी ऊंचाई है 1080 मीटर। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। पलमागढ़ की पहाड़ी किस जिले में है पूछा जाए तो गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही जिले में, जिसकी ऊंचाई 1080 मीटर, ठीक। यहीं पर मौजूद है आपकी घाट बहरा, घाट बहरा की पहाड़ी, घाट बहरा की पहाड़ी जिससे निकलती है एक नदी जिसका नाम है बमहनी नदी।
बमहनी नदी। घाट बहारा की पहाड़ी जिससे निकलती है आपकी बमहनी नदी, जो कि सहायक नदी है आपकी हसदेव की। आगे देखेंगे आप, ठीक, आगे हसदेव में जाकर के ये नदी मिल जाती है। बमहनी नदी जिसका उद्गम कहाँ से हो रहा है? गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही से, पहाड़ी घाट बहारा की पहाड़ी, ठीक, घाट बहारा की पहाड़ी बमहनी नदी सहायक नदी है किसकी? हसदेव नदी की। ये बमहनी नदी आगे जाके हसदेव में इसका विलय हो जाएगा। ठीक, यहीं पर मौजूद है एक गोढ़ा ग्राम। गोढ़ा ग्राम, ये जो गोढ़ा ग्राम है यह एक आदिवासी ग्राम है। इस गोढ़ा ग्राम में मौजूद है आपके पाठ बाबा का मंदिर। गोढ़ा ग्राम में मौजूद है आपके पाठ बाबा का मंदिर। देखिए ये जो पाठ बाबा का मंदिर है ये अपने आप में एक विशेषता रखता है। देखिए ये जनजाति बहुल क्षेत्र है, आदिवासियों के एक देवता है पाठ बाबा। पाठ बाबा जहाँ पे एक मूर्ति बनी हुई है जिसमें घोड़े के ऊपर ये पाठ बाबा बैठे हुए हैं। ठीक, देखिए ये जो मूर्ति है ये जंजीरों से जकड़ी हुई है। ये जो पाठ बाबा है ये आदिवासियों के आपके स्थानीय देवता है, जनजाति देवता है। ठीक, तो ये जो पाठ बाबा है जो एक घोड़े के ऊपर बैठे हुए हैं, ये जो मूर्ति है ये जंजीरों से जकड़ी हुई है। स्थानीय मान्यताओं के अनुसार शुरू में ये मूर्ति अपने जगह को छोड़ करके इधर उधर चले जाती थी, यानी गांव के किसी दूसरे क्षेत्र, दूसरे हिस्से में जाकर के ये मूर्ति लोगों को देखने के लिए मिलती थी। यानी ये जो मूर्ति है एक जगह स्थायी नहीं रहती थी। तो इस मूर्ति को एक जगह स्थायी एक ही मंदिर के अंदर रखने के लिए मंदिर में इसे जकड़ करके बांध दिया गया है जंजीरों से। तो ये आदिवासी देवता पाठ बाबा जो कि घोड़े के ऊपर बैठे हुए हैं, जो कि जंजीरों से जकड़ी हुई एक भगवान की प्रतिमा है, यानी आदिवासियों के जो भगवान है पाठ बाबा, उनकी प्रतिमा है। ठीक है, तो पाठ बाबा मंदिर कहां पर मौजूद है? गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही में, जो कि गोढ़ा ग्राम, आदिवासी बहुल क्षेत्र गोढ़ा ग्राम में मौजूद है। ठीक है, देखिए इधर हो गया। अब देखिए ये यहाँ पे जो इसका नीचे का क्षेत्र है, ये वाला क्षेत्र, यहाँ पर आपके बैगा आदिवासी निवास करते। गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही, गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही आपके बैगा आदिवासी बहुल क्षेत्र है। गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही आपके बैगा आदिवासी बहुल क्षेत्र है। ठीक है, तो देखिए जितने भी टॉपिक बताए ये सभी इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा मैप में। पहला चीज जगह के नाम याद रखने हैं, अनूपपुर, अनूपपुर का अमरकंटक, अमरकंटक में दो जगह याद रखने हैं, एक है आपके सोनमुंडा जहां से सोन नदी निकलती है, दूसरा रखना है जालेश्वर धाम जो कि जालेश्वर महादेव मंदिर है। ठीक, ज्वालेश्वर भी बोला जाता है, इसके अलावा जलेश्वर भी बोला जाता है। ज्वालेश्वर धाम बोले या जलेश्वर धाम बोले, सोनमुंडा से निकलती है सोन नदी, ज्वालेश्वर धाम से निकलती है आपकी जोहिला नदी जो कि सहायक है आपके सोन नदी के। ठीक, उसके बाद पेंड्रा जो कि छत्तीसगढ़ के 36 गढ़ों में से एक गढ़। ठीक, ज्वालेश्वर धाम के ऊपर मौजूद है मां मरही माई मंदिर, नीचे मौजूद है राजमेरगढ़ जो कि छत्तीसगढ़ का मेघालय और भारत का दूसरा अमरकंटक भी कहा जाता है। ठीक है, पेंड्रा से नीचे है अंजनी जो कि इंडस्ट्रियल एरिया है, उसके नीचे है गौरेला या पेंड्रा रोड गौरेला। पेंड्रा के ऊपर है धनपुर, धनपुर के ऊपर है मरवाही, मरवाही जहाँ पे सफ़ेद भालू बहुतायत मात्रा में मिलते हैं। ये आपके सफ़ेद भालू का बहुतायत क्षेत्र है जहाँ पे जामवंत परियोजना चलती है। इसके एक साइड मौजूद है खोंडरी खोंगसरा की पहाड़ी, जहाँ से अरपा नदी का उद्गम है। इसके साथ साथ मलनिया नदी का भी उद्गम है। अरपा की सहायक नदी का नाम ही है आपके मलनिया नदी। दूसरे साइड है आपके पलमागढ़ की पहाड़ी, जिसकी ऊंचाई है 1080 मीटर। उसी के नीचे है आपकी घाट बहारा की पहाड़ी, जहाँ से निकलती है बम्हनी नदी, जो कि हसदेव की एक सहायक नदी है। ठीक, यहाँ पर गोढ़ा ग्राम है, जहाँ पर मौजूद है आपका पाट बाबा का मंदिर। ठीक, तो ये सारे आपका ये भौगोलिक परिचय हो गया। अब कुछ इसका ऐतिहासिक परिचय देख लीजिए। देखिए, हमने यहाँ तक देख लिया कि राजेंद्र प्रसाद शुक्ला, जो कि आपके प्रथम विधानसभा अध्यक्ष थे, उनके जन्म जयंती के दिन यानी 10 फरवरी के दिन इस नए जिले का गठन किया गया। ठीक है, देखिए अब हम देखते हैं पेंड्रा। ये जो हमने देखा था पेंड्रा, इस पेंड्रा का थोड़ा आप इसका इतिहास भी देख लीजिए। वर्ष 1900 में यहाँ से प्रकाशित होता था छत्तीसगढ़ मित्र नामक एक पत्रिका, एक समाचार पत्र। ठीक, समाचार पत्र, ये समाचार पत्र किसने निकाला था? माधवराव सप्रे जी ने। ठीक, माधवराव सप्रे जी ने एक समाचार पत्र निकाला था वर्ष 1900 में, जिसे छत्तीसगढ़ का पहला समाचार पत्र भी कहा जाता है। क्या नाम था? छत्तीसगढ़ मित्र समाचार पत्र। ठीक है, अब देखिए वर्ष 1902, ये काफी इंपॉर्टेंट है, ये चीजें आपको कहीं नहीं मिलेगी। ठीक है, वर्ष 1902, वर्ष 1902 में हमारे छत्तीसगढ़ प्रवास में आए थे गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर। गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर। ठीक है, देखिए वर्ष 1902 में आपके गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर का आगमन हुआ था हमारे छत्तीसगढ़ में। ठीक, ये अपने पत्नी के क्षय रोग के इलाज के लिए आए हुए थे। क्षय रोग, देखिए गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर जी की पत्नी का नाम था आपका मृणालिनी देवी। मृणालिनी देवी जो कि गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर जी की पत्नी थी, ठीक, जो कि क्षय रोग से संक्रमित थी, उनके इलाज के लिए कलकत्ता से वे आए थे हमारे इस छत्तीसगढ़ वाले इस पेंड्रा क्षेत्र में। देखिए ये जो गौरेला पेंड्रा मार्ग में ये जो आपका पेंड्रा नामक जो जगह है, यहाँ पर मौजूद था आपका एक सेनेटोरियम, सेनेटोरियम जहाँ पे इस क्षय रोग का इलाज होता था। तो कलकत्ता से वो बिलासपुर पहुंचे थे तथा बिलासपुर में उन्हें 6 घंटा इंतजार करना पड़ा इस सेनेटोरियम में जाने के लिए। तो अपने 6 घंटे का समय वो बिलासपुर रेलवे स्टेशन में बिताए, फिर वहां से वे आपके सेनेटोरियम में इलाज कराए। दुर्भाग्यवश इलाज तो हुआ लेकिन उनके पत्नी की मृत्यु भी हुई। ठीक, वापस कलकत्ता वापस कलकत्ता जाने के बाद उन्होंने अपने इस मार्मिक जो इनके साथ जो घटना हुआ, इन अपनी पत्नी की मृत्यु और बिलासपुर में उनका आगमन, बिलासपुर से जाने के बाद उनकी जो पत्नी की मृत्यु, ये सारे चीज़ों को उन्होंने एक यात्रा वृत्तांत के रूप में अपनी कविता फांकी में वर्णन किया। उनकी एक कविता है जिनका नाम है फांकी। फांकी में उन्होंने ये जो बिलासपुर में 6 घंटे का समय व्यतीत किया, इन सारे चीज़ों को उन्होंने अपनी एक कविता फांकी में उसका वर्णन किया था। ठीक है, उनकी कविता फांकी में हमारे बिलासपुर का वर्णन है। ठीक, तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर का आगमन कब हुआ था पूछा जाए तो वर्ष 1902 में हमारे छत्तीसगढ़ के बिलासपुर, स्पेशली इस पेंड्रा के सेनेटोरियम में आपके क्षय रोग के इलाज, अपने पत्नी के क्षय रोग के इलाज के लिए वे आए हुए थे। ठीक है, नेक्स्ट, माँ मरही माई मंदिर। माँ मरही माई मंदिर मैं पहले ही बता चुका हूँ, वर्ष 1984 में नर्मदा एक्सप्रेस का यहाँ पे दुर्घटना हुआ था, जिसके पश्चात रेलवे विभाग तथा वन विभाग ने मिलकर के इस क्षेत्र में इस मंदिर की स्थापना की। ठीक, नेक्स्ट देखिएगा धनपुर, जो हमने यहाँ पे छोड़ा था धनपुर। धनपुर पहला चीज तो ये एक महाभारतकालीन स्थल है। महाभारतकालीन स्थल यहाँ पर मौजूद है पांडव गुफा। पांडव गुफा जिसे पांडव गुफा भी कहा जाता है, इसके साथ साथ उसे भस्मासुर की भी गुफा कहा जाता है। देखिए, भस्मासुर की गुफा बोलिए या पांडव गुफा बोलिए, दोनों एक ही है। ठीक है, भस्मासुर जो कि हमारे पौराणिक कथाओं में भस्मासुर का वर्णन मिलता है, उन कथाओं पर तो नहीं जाऊंगा, नेट में सर्च कर लीजिएगा भस्मासुर कौन था करके। ठीक है, तो एक उसे भस्मासुर की भी गुफा कहा जाता है, पांडवों की गुफा भी कहा जाता है। ऐसा माना जाता है, देखिए इस गुफा का दूरी कितना है तो उसका आकलन किया नहीं जा सका है, लेकिन ऐसा वहाँ पे स्थानीय स्तर पर वहाँ पे एक कहानी प्रचलित है कि इस गुफा की लंबाई 500 किलोमीटर से भी अधिक है। यानी इस गुफा का जो दूसरा छोर है वो मध्य प्रदेश के शहडोल जिले के आसपास उसका दूसरा छोर खुलता है करके। ठीक है, तो ये यहाँ मौजूद है पांडव गुफा। कहाँ पर? धनपुर में मौजूद है पांडव गुफा या भस्मासुर गुफा। इसके अलावा देखिए ये जो आपका पांडव गुफा है, ऐसा माना जाता है कि पांडवों ने अपने अज्ञातवास के 12 साल इसी क्षेत्र में बिताए थे। क्यों? क्योंकि धनपुर के आसपास पांडवों के द्वारा बनाए गए बहुत से तालाब आज भी मौजूद है। वहाँ पे बहुत से ऐसे तालाब मौजूद है जिसे कहा जाता है कि उन तालाबों को पांडवों ने बनाया था। ठीक है, तो ये आपका महाभारत कालीन एक पौराणिक स्थल है, यहाँ मौजूद है पांडव गुफा, इसके साथ साथ मौजूद है आपके भस्मासुर की गुफा। इसके अलावा आपको यहाँ पे साक्ष्य मिलेंगे उत्तर पाषाणकालीन, पाषाण काल के जो साक्ष्य है उत्तर पाषाणकालीन आपको साक्ष्य मिलेंगे। इसके साथ साथ यहाँ पर मौजूद है आपके बेनीबाई।
बेनीबाई की प्रतिमा, देखिए बेनीबाई की जो प्रतिमा है वो एक्चुअली में एक जैन तीर्थंकर की प्रतिमा है। एक बहुत बड़ा चट्टान है, उस चट्टान में एक आकृति उकेरी गई है, उस आकृति को कहा जाता है अजानुबाहु। अजानुबाहु मतलब जिसकी भुजाएं काफी लंबी हो, घुटने से भी लंबी जिनकी भुजाएं हो उन्हें कहा जाता है अजानुबाहु। तो उस उत्कीर्ण जो आपका पत्थर के ऊपर उत्कीर्ण जो रेखाएं हैं उसे देखने पर लगता है कि वो एक जैन तीर्थंकर है, लेकिन स्थानीय लोग उसे बेनीबाई के नाम से पूछते हैं। ठीक, जो उत्कीर्ण जो पत्थर के ऊपर उत्कीर्ण जो प्रतिमा है उसे स्थानीय लोग बेनीबाई के नाम से पूजते हैं, जबकि वो देखने पर एक जैन तीर्थंकर देखिए अजानुबाहु का मतलब क्या होता है, जिसकी भुजाएं आपके घुटने से भी लंबी है। अगर हम वो उत्कीर्ण प्रतिमा को देखेंगे तो उसकी भुजाएं उनके घुटनों से भी लंबी है। ठीक है, इसलिए उस प्रतिमा का नाम दिया गया है अजानुबाहु। लेकिन उनके जो स्ट्रक्चर है देखेंगे, चेहरे जो उनकी उत्कीर्ण जो पत्थर पर उत्कीर्ण है उसे देखेंगे तो वो लग रहा है कि कोई जैन तीर्थंकर है। ठीक है, लेकिन कौन सा जैन तीर्थंकर है उसका तो फिलहाल अनुमान नहीं लगाया गया है, लेकिन एक जैन तीर्थंकर की प्रतिमा वहां पर उत्कीर्ण है ऐसा माना जा रहा है, लेकिन स्थानीय स्तर पर उन्हें बेनीबाई के नाम से पूजा जाता है। ठीक है, तो ये सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट जो बचे हुए थे इस नए जिले से रिलेटेड। ठीक है, तो ये सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखिएगा। एक चीज़ याद रखिएगा कि यहाँ पे चार पहाड़ियाँ हैं, खोंडरी खोंगसरा की पहाड़ी, पलमागढ़ की पहाड़ी, घाट बहारा की पहाड़ी, इसके अलावा यहाँ पे मौजूद है अमरकंटक की पहाड़ी। एक और याद रखना है, यहाँ पर मौजूद है आपका झोझा जलप्रपात। झोझा जलप्रपात एक नाले के ऊपर बना हुआ है ये जलप्रपात। झोझा जलप्रपात किस जिले में है पूछा जाए तो गौरेला-पेण्ड्रा-मरवाही पे। 6 नदियां यहाँ पे बहती है, एक है सोन नदी, उसके बाद है अरपा नदी, मलनिया नदी, उसके अलावा जोहिला नदी, बमहनी नदी, तिपान नदी। तो टोटल 6 नदियां इस नए जिले से होकर बहती है। ठीक है, तो ये सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखिएगा। इन नदियों से प्रश्न पूछते हैं अक्सर, इन नई नदियों के नाम अगर कहीं आते हैं तो इन नई नदियों के नाम से प्रश्न बनते हैं, तो इन सारी चीज़ों को याद रखिएगा। किसी प्रकार का डाउट हो तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।